My dear students and friends, मैं DrKSDhounsi आप सभी का KSD Maths Classes में स्वागत करता हूं। आज हम इस वीडियो लेक्चर में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जांपल डिस्कस करने जा रहे हैं, तो प्लीज़ आप मेरी इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनिएगा और इस वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल KSD Maths Classes को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन पार्ट भी ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि उसमें जो हमारे ऑनलाइन कोर्सेज वगैरह चलते हैं उनके बारे में जानकारी अपलोड कर रखी है। ओके, और मैं मेरे इस यूट्यूब चैनल पर हायर मैथमेटिक्स से रिलेटेड वीडियो अपलोड करता हूँ। ये videos under graduate, integrated courses और EngineeringMathematics के स्टूडेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ आप अपने फ्रेंड सर्कल में इन वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि वो भी इनका बेनिफिट उठा सकें। ओके, तो आइए हम आज का क्वेश्चन स्टार्ट करें। ओके, तो एग्जाम्पल नंबर फोर की स्टेटमेंट देखिए आप, क्या लिख रहा है इसके अंदर। एग्जाम्पल फोर के अंदर for any A B C belongs to R, क्या कह रहा है वो? कह रहा है कि कोई भी A B C real number हो, फॉर एनी, ठीक है, कोई भी ए बी सी क्या हो, रियल नंबर हो, शो that then are, इन दोनों कंपोजिशन के लिए क्या होना चाहिए, इज ए फील्ड। अपने को फील्ड प्रूफ करना है, ठीक है। और किस तरीके से वो कह रहा है कि अगर कंपोजिशन इस टाइप से डिफाइन किए गए हों, ठीक है। तो अब देखो फर्स्ट कंपोजिशन क्या दे रखा है इसने, क्या डेफिनेशन दे रखी है फर्स्ट कंपोजिशन की। अगर हम इन इस कंपोजिशन को दो रियल नंबर के अंदर अप्लाई करते हैं, दो रियल नंबर के बीच में इसको अप्लाई किया जाता है, इसका आंसर क्या है, दोनों का सम माइनस वन। हम according to right hand side ही चलेंगे क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। इसको इक्वेशन नंबर वन दे दो आप। और उसके बाद अगर हम दो रियल नंबर के बीच में सेकंड कंपोजिशन अप्लाई करते हैं तो इसकी वैल्यू क्या है, इसकी वैल्यू है दोनों एलिमेंट्स का सम माइनस दोनों का multiply. According to right hand side ही इन कंपोजिशन को हम पढ़ते हैं, ये ध्यान देना आप। ओके, तो राइट हैंड साइड के अकॉर्डिंग ही हम इनकी कैलकुलेशन करेंगे और अपने को प्रूफ क्या करना है, आर क्या होना चाहिए, फील्ड। तो फील्ड मैंने क्या कहा था, फील्ड क्या होता है, एक रिंग, एक रिंग जो कितनी प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करता है, पाँच प्लस की, पाँच मल्टी सेक, पाँच पहले कंपोजिशन की, पाँच प्रॉपर्टी सेकंड कंपोजिशन की और एक distributive law, total eleven properties. Okay, तो आइए हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करें, ठीक है। तो सबसे पहले लिखिए आप सॉल्यूशन, ठीक है। तो सॉल्यूशन के अंदर लिखो आप for all A B C belongs to R, A B C real numbers हैं, देन टू प्रूव, टारगेट क्या है, to prove R comma first composition comma second composition be field. इसको फील्ड प्रूफ करना है, ठीक है। और ये दो अपने पास उसने डेफिनेशन दे रखी है दोनों कंपोजिशंस की। तो अब सबसे पहला टारगेट क्या होगा, हमारा टारगेट होगा फर्स्ट कंपोजिशन के लिए एबिलियन ग्रुप प्रूफ कर दो आप। ओके, तो लिखिए आप नंबर वन, यानी कि तीन पार्ट करिए आप। Number one, to prove R comma first composition is an abelian group. इसको एबिलियन ग्रुप प्रूफ करेंगे हम। बहुत ही सिंपल है, फील्ड के लिए पांच पहले की, पांच दूसरे की और एक डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, ठीक है, एबिलियन ग्रुप प्रूफ करना। तो इसके लिए सबसे पहले लिखो आप number one, closure property. Closure property, okay. तो क्लोजर प्रॉपर्टी के अंदर क्या करना होता है अपने को, for all A comma B belongs to R, कोई भी दो रियल नंबर चूज करना, फॉर ऑल मीन्स एनी, कोई भी, any two real number, then to prove, उसके बाद प्रूफ करना A composition B belongs to R. इनके अंदर फर्स्ट कंपोजिशन अप्लाई करना और ऐसा करने के बाद ये रिजल्ट किस में आ जाए, आर के अंदर, ठीक है। तो अब बहुत ही सिंपल सा तरीका होता है क्लोजर प्रॉपर्टी के लिए, जो उसने डेफिनेशन दे रखी है उसकी राइट हैंड साइड को आर के अंदर प्रूफ कर दो आप, और अगर उसकी राइट हैंड साइड आर के अंदर प्रूफ होगी तो हंड्रेड परसेंट क्या होगा, लेफ्ट हैंड साइड भी आर में प्रूफ हो जाएगी। ये क्लोजर प्रॉपर्टी प्रूफ करने का मेथड होता है, ठीक है। राइट हैंड साइड को प्रूफ करिए आप, इक्वेशन फर्स्ट को ध्यान से देखिए आप। अब हम पांच प्रॉपर्टी इक्वेशन फर्स्ट के अकॉर्डिंग ही प्रूफ करनी है, अपने को ध्यान देना आप, क्यों, ये कंपोजिशन है फर्स्ट कंपोजिशन, ठीक है। तो अभी मैंने क्या कहा है, राइट हैंड साइड के अकॉर्डिंग ही हम क्लोजर प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करेंगे। तो इसके लिए बहुत ही सिंपल, अब आप ऐसे करना, यहाँ से स्टार्ट करेंगे और यहाँ तक अपने को पहुँचना है, ठीक है। तो थोड़ा सा मन मन के अंदर, ठीक है, आवाज़ आनी चाहिए अपने कि ए और बी क्या हैं, दो रियल नंबर, दो वास्तविक संख्याएं। तो लिखो आप, since A comma B are two real numbers. और उसके बाद हम लोग क्या जानते हैं, दो रियल नंबर का जोड़ भी क्या होगा, is again a real number. A plus B भी क्या होगा, रियल। राइट हैंड साइड बना लो बस आप। और उसके बाद हम लोग क्या जानते हैं, रियल नंबर में से अगर हम एक को माइनस करेंगे तो भी क्या बनेगा, रियल नंबर। ओके, और ऐसा करते देखो आप बाई वन इक्वेशन फर्स्ट से, बाई वन इक्वेशन फर्स्ट से देखिए आप, राइट हैंड साइड जब आर की होगी तो लेफ्ट हैंड साइड भी किसका एलिमेंट होगा, आर का होगा। तो it means A first composition B belongs to R, it means closure satisfied. आप इसके बाद लिख देना closure property satisfied. Okay, next लिखो आप एसोसिएटिव, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। बहुत ही सिंपल सी प्रॉपर्टी है। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी के अंदर क्या करना होगा, for all A B C belongs to R, R के तीन एलिमेंट लेना, देन टू प्रूव, और उसके बाद हमारा टारगेट रहेगा ए बी सी, यानी कि बीच में फर्स्ट कंपोजिशन अप्लाई करिए आप, इक्वल टू ए बी और सी, बीच में फर्स्ट कंपोजिशन अप्लाई कीजिए। और लेफ्ट हैंड साइड के अंदर क्या करना है आपने, फर्स्ट दो के ऊपर कंपोजिशन और राइट के अंदर, सॉरी लेफ्ट के अंदर पहले दो के ऊपर ब्रैकेट लगा दो और राइट के अंदर लास्ट दो के ऊपर ब्रैकेट अप्लाई कर दो आप। और इस तरीके से लेफ्ट और राइट की वैल्यू क्या आनी चाहिए, सेम आनी चाहिए। ठीक है, तो अब आप पहले लेफ्ट हैंड साइड कैलकुलेट कर लो आप, एल एच एस। तो सबसे पहली कैलकुलेशन इस ब्रैकेट के अंदर करनी है अपने को, इक्वेशन फर्स्ट बाई वन, इक्वेशन फर्स्ट का ही यूज़ करना है अपने को, ध्यान देना आप। तो देखो क्या है इक्वेशन फर्स्ट, दोनों का sum minus one, that is A plus B minus one. ठीक है, again equation first, again equation first को अप्लाई करना आप। ठीक है, तो अब क्या होगा, इन दोनों का जोड़ that is A plus B minus one plus C, दोनों का जोड़ और माइनस एक कर दो आप, दोनों का सम माइनस वन, दोनों का सम माइनस वन। ओके, तो कुल मिलाकर के हमारे पास क्या हो गया, A plus B plus C minus two, ये किस चीज़ की वैल्यू आ गई, left hand side L H S. और अब हम राइट हैंड साइड कैलकुलेट करेंगे, तो नेक्स्ट लिखिए आप right hand side R H S. Okay, तो now right hand side ठीक है, तो क्या करेंगे हम, सबसे पहले इसको कैलकुलेट करेंगे। तो लिखिए आप बाई वन इक्वेशन फर्स्ट से। ठीक है, तो क्या लिखा जाएगा देखो आप, ए फर्स्ट कंपोजिशन तो इनटू में आएगा दोनों का sum minus one, according to one, दोनों का सम माइनस वन, और ऐसे ही अगेन बाई वन, तो अगेन इक्वेशन फर्स्ट का यूज करेंगे तो क्या होगा, इन दोनों का सम, ये दोनों का सम हो गया, ठीक है, और माइनस वन कर दो आप। तो देखो ऐसा करने के बाद हमारे पास क्या बनेगा, A plus B plus C minus two, ये किस चीज़ की वैल्यू आ गई, राइट हैंड साइड की वैल्यू आ गई हमारे पास। ओके, और उसके बाद we see that left hand side equal to right hand side, तो implies we see that left hand side equal to right hand side, it means associativity property satisfied. ठीक है, लेफ्ट और राइट दोनों की वैल्यू सेम आ रही है, तो इसका मतलब क्या है, एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी संतुष्ट होती है, हम ऐसा लिख सकते हैं। इसके बाद फिर क्या करना होगा, existence of an identity element with respect to first composition, हमें प्रूफ करना होगा इस कंपोजिशन के लिए आइडेंटिटी एलिमेंट उपस्थित है, प्रेजेंट है किसके अंदर, आर के अंदर। तो हेडिंग लगाइए आप, आइडेंटिटी एलिमेंट, आइडेंटिटी एलिमेंट हम प्रूफ करेंगे इसके अंदर होना चाहिए। Okay, existence of an identity element. तो इसके लिए क्या करेंगे हम, ठीक है, तो आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि अगर उसने प्लस दे रखा हो, ओनली प्लस, तो आइडेंटिटी एलिमेंट क्या होता है, जीरो। अगर कंपोजिशन मल्टीप्लाई हो तो आइडेंटिटी एलिमेंट क्या होता है, वन। और अगर प्लस या माइनस नहीं है, उसने और कुछ दे रखा है घुमा फिरा के, तो फिर हम लोग क्या करेंगे, सपोज करेंगे हम। ठीक है, अब जैसे इसके अंदर क्या करेंगे हम, ये उसने प्लस नहीं दे रखा, ठीक है, और ये उसने मल्टीप्लाई नहीं दे रखा, तो इसके अंदर भी हम लोग क्या करेंगे, आइडेंटिटी एलिमेंट सपोज करेंगे। तो लिखिए आप, let E is an identity element of R. हम सपोज कर लेते हैं ई आर का आइडेंटिटी एलिमेंट है, ई आर का तत्समक अवयव है हिंदी के अंदर, ठीक है। और अगर ई आर का आइडेंटिटी एलिमेंट है तो फिर इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं हम, इसकी डेफिनेशन का यूज़ करते हुए। तो डेफिनेशन क्या होती है आइडेंटिटी एलिमेंट की, तो लिखो आप बाय डेफिनेशन, बहुत ही सिंपल परिभाषा होती है इसकी, डेफिनेशन होती है for all A belongs to R. हम लोग क्या लिख सकते हैं, A composition E equal to A, और ऐसे ही E composition A equal to A. कहने का मतलब क्या होता है, आइडेंटिटी एलिमेंट को चाहे हम बाद में लिखें चाहे हम पहले लिखें, रिजल्ट चेंज नहीं होता, सेम एलिमेंट मिलता है अपने को। ठीक है, ये आइडेंटिटी एलिमेंट की डेफिनेशन होती है। तो अब इक्वेशन फर्स्ट का यूज़ करिए आप, तो देखो क्या होगा, A plus E minus one equal to A, तो यहाँ से ई की वैल्यू वन आएगी। ठीक है, और उसके बाद ऐसे ही यहाँ पर देखो आप, E plus A minus one equal to A, तो अगेन यहाँ पर ई की वैल्यू कितनी आ रही है, वन आ रही है हमारे पास। ये राइट आइडेंटिटी एलिमेंट और ये क्या है, left identity element. If left and right identity element are same then identity element exist. अगर लेफ्ट और राइट दोनों आइडेंटिटी एलिमेंट सेम होंगे, बराबर होंगे, तो हम क्या कह सकते हैं, इस सेट में इस कंपोजिशन के अकॉर्डिंग, इस कंपोजिशन के रिस्पेक्ट आइडेंटिटी एलिमेंट कौन है, one. Okay, because left right identity element भी वन है और लेफ्ट आइडेंटिटी एलिमेंट भी क्या है, वन है। It means identity element exist. ठीक है, तो इसका मीनिंग क्या होगा, आइडेंटिटी एलिमेंट उपस्थित है। तो लिख देना आप, implies identity element present in R. और ये आइडेंटिटी एलिमेंट क्या कहलाता है, ठीक है, जीरो एलिमेंट। फर्स्ट कंपोजिशन का आइडेंटिटी एलिमेंट क्या कहलाएगा, जीरो एलिमेंट ऑफ आर. और सेकंड कंपोजिशन का आइडेंटिटी एलिमेंट क्या कहलाता है, unity element of R. Okay, हाँ भाई, नेक्स्ट लिखिए आप, next property, inverse property, existence of inverse. Okay, तो inverse property, existence of an inverse. तो इसमें भी हम लोग क्या करेंगे, सपोज कर लेंगे कि ए का इनवर्स क्या है, बी। ओके, ए का इनवर्स क्या है, बी है। तो लिखिए आप, let inverse of A is B in R.
ठीक है, हम सपोज कर लेते हैं ए का इनवर्स कौन है, बी के अंदर बी है किसमें, आर में। तो इसका मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग बहुत ही क्लियर है कि ए आर का एलिमेंट है, बी कैलकुलेट करना है और बी कौन है, इनवर्स ऑफ ए, ए का इनवर्स है और बी की वैल्यू कैलकुलेट करनी है और कैलकुलेट करने के बाद ये किसमें आना चाहिए, आर में आना चाहिए। ठीक है, ये इनवर्स प्रॉपर्टी का मीनिंग होता है। आर के प्रत्येक एलिमेंट का इनवर्स आर में ही होना चाहिए। तो हमने सपोज कर लिया ए का इनवर्स बी है, अर्थात ए आर का एलिमेंट है, इसका इनवर्स बी कैलकुलेट करेंगे और वो किसमें आना चाहिए, आर में ही प्रेजेंट हो, ये अपना टारगेट है। तो अब मेन चीज़ क्या होगा, इसकी डेफिनेशन का यूज़ करेंगे हम। तो डेफिनेशन क्या होती है इनवर्स की, ए और बी अगर दोनों इनवर्स हैं तो दोनों में कंपोजिशन अप्लाई करने के बाद आंसर क्या आएगा, आइडेंटिटी एलिमेंट। ठीक है, चाहे हम ए को पहले लिखें चाहे हम बी को पहले लिखें, ये इनवर्स की डेफिनेशन है। अब आप यहाँ से कैलकुलेशन करिए तो that is A plus B minus one equal to one. Equation first apply कर दो लेफ्ट के अंदर और राइट के अंदर ई की वैल्यू पुट कर दो आप, क्यों, ई हमारे पास क्या है, वन है। ठीक है, ओके, और इसी तरीके से यहाँ पर इक्वेशन फर्स्ट का यूज़ करिए लेफ्ट के अंदर, that is B plus A minus one equal to one. और अब आपने बी की वैल्यू कैलकुलेट करनी है तो बी कितना हो जाएगा, that is two minus A, और यहाँ से भी कितना आएगा, टू माइनस ए। और देखो बी बिलोंग्स टू आर होना चाहिए, अपने को प्रूव करना है। ठीक है, तो आप थोड़ा सा यहाँ पर माइंड अप्लाई करो, आप सोचो, आप दो क्या है रियल नंबर, ए क्या है real number, then two minus A भी क्या होगा real number, that is belongs to R. ठीक है, सेम वैल्यू है। देखो आप, ये क्या है राइट इनवर्स ऑफ ए, ये क्या है लेफ्ट इनवर्स ऑफ ए, दोनों इनवर्स सेम आने चाहिए। ठीक है, दोनों की वैल्यू सेम आ रही है। देखो B equal to two minus A and B equal to two minus A, ये राइट इनवर्स ऑफ ए और ये क्या है लेफ्ट इनवर्स ऑफ ए, दोनों सेम होने चाहिए। ठीक है, दोनों की वैल्यू सेम आ रही है तो इसका मतलब क्या है, इनवर्स प्रॉपर्टी सेटिस्फाइड। ठीक है, तो आप लिख सकते हैं यहाँ पर इनवर्स प्रॉपर्टी सेटिस्फाइड। कहने का मतलब क्या है, बहुत ही सिंपल फॉर्मूला तैयार हो गया हमारे पास, inverse of A, inverse of A, A का इनवर्स कौन होगा, दो माइनस ए, बी का कितना हो जाएगा टू माइनस बी, सी का कितना हो जाएगा टू माइनस सी, डी का कितना हो जाएगा टू माइनस डी। इस फॉर्मूले से हम इनवर्स को कैलकुलेट कर सकते हैं। ओके, तो फॉर ऑल ए, प्रत्येक ए के लिए फॉर्मूला तैयार हो गया हमारे पास। ओके, तो अब इसके बाद देखो आप, हाँ भाई, नेक्स्ट इनवर्स प्रॉपर्टी सेटिस्फाई होने के बाद हम लोग क्या करेंगे, कॉम्यूटेटिविटी प्रॉपर्टी। तो लिखिए प्लीज़ नंबर फाइव, कॉम्यूटेटिविटी प्रॉपर्टी। तो इसमें अपने को क्या करना होगा, इसमें अपने को बहुत ही simple, for all A comma B belongs to R, हमारा टारगेट क्या होगा, ए और बी अगर आर के एलिमेंट होंगे तो हम लोग क्या करेंगे, हमारा टारगेट होगा A composition B equal to B composition A, ये हम, हम प्रूफ करेंगे इसके अंदर। ओके, ये हमारा टारगेट रहेगा। लेफ्ट और राइट दोनों क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। तो इसके लिए बहुत ही सिंपल कैलकुलेशन कर दो आप। तो देखो ये हमारे पास आएगा a plus B minus one और ये क्या आएगा b plus A minus one. और उसके बाद हम लोग क्या जानते हैं, ए और बी क्या है, रियल नंबर, और real number are commutative with respect to plus. Real number हमेशा प्लस के रिस्पेक्ट क्या होते हैं, कॉम्यूटेटिव होते हैं। तो हम राइट हैंड साइड को क्या लिख सकते हैं, that is A plus B minus one. B plus A को ए प्लस बी लिखा जा सकता है because real number are commutative with respect to plus. तो अब ऐसा करते देखो आप लेफ्ट और राइट दोनों क्या हैं, सेम है, तो it means commutativity property satisfied. Okay, तो यहाँ तक पहुँचते ही कितनी प्रॉपर्टी होगी, फाइव प्रॉपर्टी होगी। तो इसका मतलब क्या है, R comma first composition be an abelian group. तो लिख दो आप लास्ट में, implies R comma first composition is an abelian group. ठीक है, एबेलियन ग्रुप है किसके रिस्पेक्ट, फर्स्ट कंपोजिशन के रिस्पेक्ट। और अब देखो अपने को फील्ड प्रूफ करना है तो सेकंड के लिए भी एबेलियन प्रूफ करना होगा अपने को। करिए नोट आप प्लीज। हाँ तो next, uh, second part for second composition, second composition के लिए भी हम फाइव प्रॉपर्टीज प्रूफ करेंगे। ओके, तो सबसे पहले क्लोजर, क्लोजर प्रॉपर्टी। ठीक है, क्या करना होगा, for all A comma B belongs to R, then A composition B belongs to R, ये हमारा टारगेट रहेगा। Then to prove, A second composition B belongs to R. Okay, हाँ भाई, क्लोजर प्रूफ करने का बहुत ही सिंपल सा तरीका है। मैंने क्या कहा था, राइट हैंड साइड को प्रूफ कर दो आप, इक्वेशन सेकंड की राइट हैंड साइड को प्रूफ कर दो आर के अंदर, आर में प्रूफ कर दो आप। जब राइट हैंड साइड आर में हो जाएगी तो लेफ्ट अपने आप होगी। तो इसके लिए यहाँ से स्टार्ट करिए आप, और यहाँ से स्टार्ट करिए, और मन मन के अंदर आवाज़ आनी चाहिए अपने, ठीक है, कि ए और बी कौन है। तो लिखो आप, since A comma B are two real numbers, ठीक है, then A plus B and A into B belongs to R. और हम लोग क्या जानते हैं, दो रियल नंबर का सम और दो रियल नंबर का multiply is again a real number, ठीक है। और उसके बाद बहुत ही सिंपल, दो रियल नंबर का माइनस अगेन क्या होगा, एक रियल नंबर होगा, ठीक है। तो अब बाई सेकंड, इक्वेशन सेकंड से हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, बाई टू इक्वेशन सेकंड से हम लिख सकते हैं that is A composition B belongs to R, closure satisfied. Okay, right hand side को आर के अंदर प्रूफ करना, लेफ्ट हैंड साइड अपने आप आर का एलिमेंट होगा, ठीक है। बहुत ही सिंपल, ए और बी दो रियल नंबर, ऐसे हमारे अंदर आवाज़ चलनी चाहिए, ए और बी दो क्या हैं, रियल नंबर हैं, और उन दोनों का सम और उन दोनों का मल्टीप्लाई भी एक रियल नंबर होगा, और फिर उन दोनों को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो भी क्या होगा, हमारे पास एक रियल नंबर आएगा, और ऐसा करते ही क्लोजर सेटिस्फाइड। लिख देना आप, नीचे लाइन मेंशन कर देना, क्लोजर प्रॉपर्टी संतुष्ट होती है, closure property satisfied. Okay, next लिखिए आप एसोसिएटिव, क्योंकि पांच प्रॉपर्टी प्रूफ करनी है, एसोसिएटिव। ओके, तो इसके लिए लिखो आप, now to prove for all A B C belongs to R, then A composition B composition C equal to A composition B composition C. Left के अंदर पहले दो के ऊपर ब्रैकेट, राइट के अंदर लास्ट दोनों के ऊपर ब्रैकेट, ठीक है। और अब आप इसकी कैलकुलेशन स्टार्ट कर दो, तो यहाँ इक्वेशन सेकंड और यहाँ इक्वेशन सेकंड, यानी कि पहली जो हम कैलकुलेशन करेंगे वो इस ब्रैकेट के अंदर होगी, चाहे लेफ्ट है चाहे राइट है। इक्वेशन सेकंड का यूज़ करेंगे हम। तो देखो इक्वेशन सेकंड का यूज़ करें तो क्या आएगा, दोनों का सम माइनस दोनों का मल्टीप्लाई अकॉर्डिंग टू सेकंड।
और ऐसे ही दो, फिर राइट हैंड साइड के अंदर क्या होगा, ए कंपोजिशन यहाँ पर इन दोनों का सम माइनस दोनों का multiply, b plus c minus b c, again equation second, again by two, दोबारा फिर समीकरण दो से। तो क्या करोगे आप, दोनों का sum that is a plus b minus a b plus c, ये दोनों का सम हो गया, माइनस दोनों का multiply that is a plus b minus a b into c, ये दोनों का मल्टीप्लाई हो गया, दोनों का सम माइनस दोनों का मल्टीप्लाई लेफ्ट हैंड साइड के अंदर, और ऐसा ही राइट हैंड साइड के अंदर a plus b plus c minus b c, ये क्या हो गया, सम ऑफ बोथ एलिमेंट्स, फिर माइनस दोनों का multiply that is minus a into b plus c minus b c, ठीक है। और अगले स्टेप के अंदर आपने सी के अंदर मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ पर ए के अंदर मल्टीप्लाई कर दो, तो देखिए लेफ्ट और राइट सेम आ रही है कि नहीं आ रही। तो नेक्स्ट स्टेप हमारे पास बनेगा implies a plus b plus c minus a b. क्यों रियल नंबर कॉम्यूटेटिव होते हैं प्लस और मल्टीप्लाई के रिस्पेक्ट, हम इनको इस तरीके से कॉम्यूटेटिविटी का यूज़ कर सकते हैं। और सी का अंदर multiply that is minus a c minus b c plus a b c, ये लेफ्ट हैंड साइड, और राइट हैंड साइड की वैल्यू देखो आप, a plus b plus c minus b c, और फिर ए का अंदर मल्टीप्लाई कर सकते हैं हम, that is a b minus a c plus a b c. और अब देखिए जो टर्म लेफ्ट के अंदर है वो सारी की सारी टर्म्स राइट हैंड साइड के अंदर भी हैं, तो it means left hand side equal to right hand side implies left hand side equal to right hand side. Okay, then associativity property satisfied. Okay, यहाँ पर प्लीज हेडिंग पूरा अप्लाई करना, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, और यहाँ आप लाइन मेंशन कर देना implies associativity property satisfied, associativity property संतुष्ट होती है। ओके, और इसके बाद फिर हम लोग क्या करेंगे, आइडेंटिटी एलिमेंट होना चाहिए सेकंड कंपोजिशन के respect, existence of an identity element with respect to second composition. तो क्या करना होता है जब इनफाइनाइट सेट हो, सपोज करेंगे हम, ठीक है, तो हेडिंग लगा दो आप आइडेंटिटी एलिमेंट, ओके, और आइडेंटिटी एलिमेंट को कैलकुलेट करना, कहने का मतलब एग्जिस्ट करना चाहिए आइडेंटिटी एलिमेंट आर के अंदर, किसके respect, with respect to second composition. ठीक है, तो लिखो आप let E is an identity element, identity element of R, then by definition, क्या डेफिनेशन होगी, for all A belongs to R. Identity element का मतलब क्या होता है, प्रत्येक एलिमेंट के साथ, किसी भी एलिमेंट के साथ, for all A belongs to R, अगर हम आइडेंटिटी एलिमेंट को पहले लिखें या बाद में लिखें, रिजल्ट चेंज नहीं होगा। ओके, तो ये हमारे पास आएगा। ओके, तो अब आप इक्वेशन सेकंड का यूज़ करते हुए ई की वैल्यू कैलकुलेट करो आप। तो देखो इक्वेशन सेकंड का यूज़ करना है अपने को। सेकंड क्या है, दोनों का सम माइनस दोनों का multiply equal to right hand side. तो अब यहाँ से ध्यान देना आप, हमारे पास देखो क्या होगा, E into one minus A equal to zero. क्यों, ए से ए कैंसिल हो जाएगा, काटा नहीं लगाना है प्लीज़, कट नहीं करना है, आप डायरेक्ट जीरो लिख दो आप, ई कॉमन वन माइनस ए। और अगले स्टेप के अंदर ध्यान दो आप, तो यहाँ से क्या होगा, ई प्लस ए दोनों का सम माइनस दोनों का मल्टीप्लाई इक्वल टू ए, और ऐसे यहाँ पर भी E common that is one minus A equal to zero. तो देखो अब यहाँ से ई की वैल्यू और यहाँ से ई की वैल्यू क्या आ रही है, जीरो आ रही है। तो आप लिख देना, अम, दोनों से ही that is E equal to zero. और ई इक्वल टू ज़ीरो क्या है, एक रियल नंबर है। ठीक है, यानी कि राइट आइडेंटिटी एलिमेंट भी जीरो हो गया, ई की वैल्यू जीरो आएगी यहाँ से, और यहाँ से भी ई की वैल्यू क्या आएगी, जीरो आएगी। ओके, तो आप लिख सकते हो ई इक्वल टू ज़ीरो, और यहाँ भी आप लिख सकते हो ई इक्वल टू ज़ीरो। ठीक है, दोनों सेम आने चाहिए। इसका मीनिंग क्या होगा, identity element with respect to second composition exist. Okay, दूसरे कंपोजिशन के रिस्पेक्ट आइडेंटिटी एलिमेंट प्रेजेंट है। अब इसके बाद फिर क्या करना होगा, इनवर्स प्रॉपर्टी। तो नेक्स्ट लिखिए please, inverse property, inverse element होना चाहिए।
ओके, तो इनवर्स के अंदर हम लोग क्या करेंगे, सपोज कर लेंगे, let inverse of A is B in R. हम मान लेते हैं ए का इनवर्स बी है, किसमें, आर के अंदर। तो इसका मीनिंग बहुत ही क्लियर है कि ए आर का एलिमेंट है, उसका इनवर्स बी कैलकुलेट करना है और वो किसमें होना चाहिए, आर के अंदर होना चाहिए, एक रियल नंबर होना चाहिए। ठीक है, तो अब आप सबसे पहले डेफिनेशन का यूज़ करोगे। ठीक है, तो यानी कि इसका मीनिंग मैंने आपको पहले बताया था क्या होता है। इसका मीनिंग है कि A belongs to R, B calculate करना है और ये किसमें आना चाहिए, आर में आना चाहिए। ये हमारा टारगेट रहेगा। ठीक है, तो अब डेफिनेशन का यूज़ करिए आप। इनवर्स की डेफिनेशन क्या होती है, A composition B equal to identity element. Identity element हमारे पास जीरो आया है सेकंड कंपोजिशन के रिस्पेक्ट, और ऐसे ही हम यहाँ पर लिखेंगे B second composition A equal to identity element. Inverse दोनों एलिमेंट्स के बीच में कंपोजिशन अप्लाई करेंगे तो राइट हैंड साइड क्या होगा, आइडेंटिटी एलिमेंट होगा। ये इनवर्स की डेफिनेशन होती है। और अब आप इक्वेशन सेकंड का यूज़ करिए बाई टू, इक्वेशन दो से हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, दोनों का सम माइनस दोनों का मल्टीप्लाई इक्वल टू ज़ीरो। और अब देखो हमारा टारगेट क्या है, बी कैलकुलेट करना, तो बी कॉमन निकालो, that is one minus A equal to minus A. और अब आप क्या लिखोगे, B equal to minus A upon one minus A, हम ऐसा लिखेंगे। ठीक है, तो अब देखो अगले स्टेप के अंदर नेक्स्ट, यहाँ से ही बी की वैल्यू सेम आएगी जब हम कैलकुलेशन करेंगे, that is B equal to minus A upon one minus A. ठीक है, तो ये क्या चीज़ आ गया हमारे पास, ये क्या चीज़ आ गया, ये हमारे पास आ गया inverse of A equal to minus A upon one minus A. ठीक है, और एक ध्यान देना आप, एक इस इनवर्स जब प्रॉपर्टी लिखवाई थी आपको फील्ड की डेफिनेशन के अंदर, वहाँ पर मेंशन किया था साइड के अंदर A is not equal to zero. Not equal to zero का मतलब क्या होता है, फर्स्ट कंपोजिशन के आइडेंटिटी एलिमेंट को छोड़कर बाकी सभी का इनवर्स होना चाहिए। ध्यान दीजिएगा आप डेफिनेशन। तो देखो फर्स्ट कंपोजिशन के आइडेंटिटी एलिमेंट कौन सा आया था, वन। तो आप साइड में लिख देना A is not equal to one, that is zero element.
बहुत ही simple, zero element of ring क्या होता है? जीरो नहीं होता, ध्यान देना आप, ठीक है। फर्स्ट कंपोजिशन का आइडेंटिटी एलिमेंट क्या कहलाता है? जीरो एलिमेंट ऑफ रिंग। तो इसलिए मैंने साइड में क्या लिख दिया, if A is not equal to one. क्यों? फर्स्ट कंपोजिशन का आइडेंटिटी एलिमेंट कौन है यहाँ पर? वन है। तो वन को छोड़कर हर एक एलिमेंट का इनवर्स कैलकुलेट कर सकते हो आप। अब देखिए आप वन को छोड़ना पड़ेगा आपने, क्यों? अगर वन होता है यहाँ पर तो फिर अपॉन में क्या होता है? जीरो होता। अपॉन में जीरो आते ही अनडिफाइंड। तो इसलिए बहुत ही क्लियर डेफिनेशन के अंदर बहुत ही क्लियर लिखा हुआ था, A inverse belongs to R if A is not equal to zero. Zero means identity element with respect to first composition. तो यहाँ पर फर्स्ट कंपोजिशन का आइडेंटिटी एलिमेंट कौन है? वन है। वन को छोड़कर बाकी जितने भी एलिमेंट्स होंगे आर के अंदर हर एक का इनवर्स अपने को मिलेगा इस फॉर्मूले से। It means inverse property satisfied. तो लिख देना आप inverse property satisfied. Okay, next लिखिए आप कॉम्यूटेटिव, क्योंकि लास्ट प्रॉपर्टी है सेकंड कंपोजिशन के लिए, कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। तो कॉम्यूटेटिविटी प्रॉपर्टी के अंदर हम लोग क्या करेंगे, इसमें for all A comma B belongs to R, हमारा टारगेट क्या होगा, A composition B equal to B composition A proof करना। ओके, तो बड़े आसानी से कर सकते हो आप। इक्वेशन सेकंड का यूज़ करिए आप, बाई टू इक्वेशन दो से, पहले left hand side A plus B minus A B, right hand side के अंदर क्या होगा, B plus A minus B A. Equation second देखो आप, बी पहले तो यहाँ पर बी पहले आएगा, यहाँ पर बी पहले आएगा, B plus A minus B according to second. और अब हम लोग क्या जानते हैं, real number are commutative with respect to plus and multiply. Real number plus और मल्टीप्लाई के रिस्पेक्ट कॉम्यूटेटिव होते हैं, तो इसलिए हम लोग क्या लिख सकते हैं, A plus B minus A B. तो अब देखो ऐसा करते left hand side equal to right hand side, ठीक है। तो ये चीज़ साइड में मेंशन कर देना, real number are commutative with respect to multiply and plus, ठीक है। तो प्लस के रिस्पेक्ट भी और मल्टीप्लाई के रिस्पेक्ट भी रियल नंबर कॉम्यूटेटिव होते हैं। हाँ भी तो कुल मिलाकर के देखो यहाँ तक आते ही सेकंड कंपोजिशन के लिए कितनी प्रॉपर्टी सेटिस्फाई होगी, फाइव, पाँच पहले कंपोजिशन की, पाँच दूसरे की। और अब तीसरा पार्ट क्या प्रूव करेंगे हम, distributive law. Total eleven property satisfy हो जाएं तो सेट क्या होगा, फील्ड। तो नेक्स्ट लिखो आप part third, now to prove distributive law, बंटनता का नियम हम प्रूव करेंगे।
हम तो देखो सबसे पहले हम लेफ्ट डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ प्रूफ करेंगे एल डी एल, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ के अंदर दो पार्ट होंगे, कौन कौन से, एल डी एल और R D L, left distributive law और राइट डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। तो लेफ्ट के लिए हम लोग क्या करते हैं, for all A comma B comma C belongs to R, then to prove A second composition B और सी में फर्स्ट कंपोजिशन आता है equal to A second composition B plus A second composition C. अगर कभी माइंड में से स्लिप हो जाए तो आप लोग प्लस और मल्टीप्लाई का डीएल लिख लो, आप ये नोट कर लेना साइड के अंदर, प्लस और मल्टीप्लाई का L D L, A into B plus C equal to A into B plus A into C. बहुत ही सिंपल होता है ये। और पहले प्लस को फर्स्ट से रिप्लेस कर दो, मल्टीप्लाई को सेकंड से रिप्लेस कर दो आप, ठीक है। मान लो कभी माइंड में स्लिप हो जाए तो आप प्लस और मल्टीप्लाई का याद रखिए आप, यानी कि ब्रैकेट को कैसे खोलना है लेफ्ट में से, ठीक है। और मल्टीप्लाई के स्थान पर सेकंड कंपोजिशन लिख दो आप, और जहाँ पर प्लस लिखा है वहाँ पर पहला कंपोजिशन लिख दो आप, ठीक है। और अब हम लेफ्ट हैंड साइड को कैलकुलेट करेंगे। सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड लिखा मैंने और इस ब्रैकेट के अंदर इक्वेशन फर्स्ट अप्लाई किया। इक्वेशन फर्स्ट क्या है, दोनों का सम माइनस वन। फिर इक्वेशन सेकंड, और सेकंड इक्वेशन क्या है, दोनों का सम माइनस दोनों का मल्टीप्लाई। पहले दोनों का सम हो गया, देखो आप, A plus B plus C minus one, फिर माइनस और ए का इसके साथ मल्टीप्लाई करके ले दिया हमने। और उसके बाद जब हम इसको ओपन करेंगे तो देखो आप क्या होगा, ए और प्लस ए बनेगा, ए और ए कितना हो जाएगा, two A plus B plus C minus one minus A B और माइनस ए सी। इसको ओपन करने के बाद ये लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यू बनेगी। अब आप राइट हैंड साइड लिखिए, R H S right hand side, that is A second composition B first composition A second composition C, right hand side. तो पहले इक्वेशन नंबर सेकंड अप्लाई करना है यहाँ पर, equation second right hand side के अंदर सेकंड पहले अप्लाई करेंगे क्योंकि फर्स्ट कम, अ, कैलकुलेशन ब्रैकेट के अंदर करनी होती है अपने को। तो सेकंड इक्वेशन को जब हम अप्लाई करेंगे तो क्या होगा, दोनों का सम माइनस दोनों का मल्टीप्लाई प्लस दोनों का सम माइनस दोनों का मल्टीप्लाई अकॉर्डिंग टू सेकंड। अब इक्वेशन फर्स्ट लगाओ आप, तो इक्वेशन फर्स्ट अप्लाई करेंगे तो क्या है, दोनों का sum A plus B minus A B, A plus C minus A C and minus one. Okay, और अब देखो आप ए और ए कितना हो जाएगा, टू ए, तो ये हमारे पास बनेगा two A plus B plus C minus one minus A B और माइनस ए सी। पहले मैंने सिंगल सिंगल लिख दिया, बाद में दो दो टर्म लिख दी मैंने जो मल्टीप्लाई आ रही हैं। और आप देखो चेक करो आप, लेफ्ट और राइट दोनों की वैल्यू क्या है, सेम है, तो लिख दो आप we see that left hand side equal to right hand side.
We see that left hand side equal to right hand side. Okay, तो इसका मतलब क्या है, LDL satisfied, left distributive law satisfied. ठीक है, और अब आप लिख देना लास्ट में similarly we can prove RDL, we can prove right distributive law. ठीक है, जैसे हमने लेफ्ट प्रूफ कर दिया वैसे ही हम राइट प्रूफ कर देंगे, हम इतने माड़े नहीं हैं, ध्यान देना आप, स्ट्रांग हैं हम। Similarly we can prove RDL. Okay, ऐसा लिख दो आप। तो कुल मिलाकर के देखो यहाँ तक आते आते क्या हो गया, पांच प्रॉपर्टी फर्स्ट कंपोजिशन की सेटिस्फाई होगी फर्स्ट पार्ट के अंदर, पांच प्रॉपर्टी हमने सेकंड कंपोजिशन की सेटिस्फाई करवा दी सेकंड पार्ट के अंदर, और थर्ड पार्ट के अंदर हमने डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ सेटिस्फाई करवा दिया। तो देखो टोटल कितनी प्रॉपर्टी होगी, five plus five plus one eleven, और छगन होते ही क्या होगा, फील्ड। तो लिखिए प्लीज़, इलेवन प्रॉपर्टी सेटिस्फाई होते ही हम लोग क्या लिखेंगे, implies R comma first composition comma second composition is a field. Okay, तो थोड़ा सा लंबा प्रोसीजर है, प्रॉपर्टी ज़्यादा है, मुश्किल नहीं है, आंसर तक हम पहुंच सकते हैं, बड़े ही ध्यान से चलिएगा आप। तो थोड़ा सा नंबर सिस्टम के साथ सेट नोटेशन जो है उसको आप पक्का करो। सेट के बारे में आपने को पता होना चाहिए आर के अंदर किस टाइप के एलिमेंट्स है, real numbers. Okay, thank you.